सेवा सुरक्षा सहयोग के नारे को चलितात करते हुए पुलिस उपस्तिती दिवस पर यमुना नगर पुलिस को एक बड़ी सा फलता मिली है पंजाब से अपने ही माली के बच्चे का अफरण कर बिहार ले जाने वाले व्यक्ती को पुलिस ने रेलवे स्टेशन के बाहर से गिरफतार किया है जानकारी के अनुसार ये पताचला की वैव्यक्ती पंजाब से जहां काम करता था अपने ही माली के बच्चे का उठाकर बिहार ले जा रहा था इसी बीच आज जब पूरे जिले में पुलिस उपस्तिती दिवस मनाया जा रहा था तो जगे जगे पुलिस अपनी उपस्तिती दिखाते हुए नाके बंदी कर हर जगे पर चेकिंग कर रही थी इसी दोरान जब पुलिस ने उस व्यक्ति को रोप कर उससे पूछताश की तो पुलिस को संदेह हुआ जिसके बाद ये पताचला की व्यव्यक्ति अपने ही मालिक के बच्चे को उठाकर लाया है और उसे बिहाल ले जा रहा था फिलाल इस मामले में पुलिस ने पंजाब पुलिस को सूचना दे दी है जानकारी प्राप्त हुई है कि बच्चे का अभरण दुकान पर काम करने वाले नोकर नहीं किया है वे भी सिरब महज 8,000 रुपए के लिए नोकर को दो महीने की सैलरी नहीं मिली थी इसलिए उसमें बच्चे का ही अभरण किया अकबर है जो इनके पास नोकरी करता था पंजाब में बर्णाडा से इसको आज सुबह ब्रेड देने के बहाने उठा कर लेकर आया इसको हमने रीलवय स्टेशन यम्नानगर से बच्चे को भी रेसकू कर लिया बच्चे को ब्राउन कर लिया और पंजाब कुलिस इसको लेने के लिए आरी है हमारे पास यमुना नगर से रजनी सोनी की रिपोर्ट यूगुमार्ग टीवी